Kolkata के आरजी कर मेडिकल कॉलेज में 8-9 अगस्त की रात को जो हुआ उससे आज पूरा देश सन्न है। Kolkata में nirbhaya कांड को लेकर के हालांकि विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है। इस कहानी को, इस घटना को जो कोई भी सुन रहा है उसके मन में यही सवाल आ रहा है कि आखिरकार कब तक लड़कियों की सुरक्षा को लेकर के सवाल उठते रहेंगे। लड़कियां, महिलाओं के मन में जो सवाल खड़े हो रहे हैं वो ये कि आखिरकार हमारी सुरक्षा कहाँ है, हम अकेले महफूज कहाँ हैं। इस घटना के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। मेरे साथ मेरे सहयोगी अभिषेक चतुर्वेदी मौजूद हैं। सबसे पहले आपको बता दूं कि आरजी कर मेडिकल कॉलेज में सेकेंड ईयर की स्टूडेंट के साथ जो घटना हुई उसके बाद से ये घटना इतनी ज्यादा खौफनाक थी कि पुलिस और डॉक्टर तक उस लड़की की हालत नहीं देख पा रहे थे। डॉक्टर्स का कहना था कि जब हमने उस लड़की की हालत देखी, उसे देखकर साफ लग रहा था कि जिस भी लड़के ने ये काम किया है उसने हैवानियत की सारी हदें पार कर दी हैं। पूरा कॉलेज, पूरे कॉलेज के साथ साथ चाहे अगर मैं महाराष्ट्र की बात करूं या चाहे मैं दिल्ली की बात करूं, सारे डॉक्टर्स इस समय विरोध प्रदर्शन पे बैठे हैं कि आखिरकार उस लड़की की सुरक्षा में किसी ने आवाज क्यों नहीं उठाई। इस कहानी में विस्तार से चर्चा करेंगे। अभिषेक मेरे साथ मौजूद हैं। अभिषेक, सबसे पहले मैं जानना चाहती हूं कि ये घटना जो हुई आरजी कर मेडिकल कॉलेज में, बताया गया कि सेमिनार हॉल में वो लड़की सिर्फ आराम करने गई थी और उसी दौरान की ये घटना है। उसे नहीं पता था कि वो जिस सेमिनार हॉल में रात में आराम करने जा रही है वो उस सेमिनार हॉल से कभी बाहर निकल कर नहीं आ पाएगी। आप उस घटना के बारे में हमें बताइए।
नंदिनी, पूरी घटना 8-9 अगस्त की रात की है, जो साल 2012 में दिल्ली में हुआ था। अगर ये कहूँ कि उसको Kolkata में दोहराया गया तो ये बड़ी बात नहीं होगी। कई लोग इसको nirbhaya पार्ट टू का नाम दे रहे हैं। देश में ऐसी घटनाएं दोबारा नहीं होनी चाहिए। ये तब भी कसम खाई थी देश के लोगों ने, उन लोगों ने जो हमारे देश की रक्षा के लिए कानून बनाते हैं, जिनके कंधों पे ये जिम्मेदारी है, उन्होंने ये कसम खाई थी कि दोबारा इस देश में ऐसा नहीं होगा। कानून भी बने थे, लेकिन जिस मेडिकल कॉलेज का जिक्र आप कर रही थी, उस मेडिकल कॉलेज में एक ट्रेनी डॉक्टर, इकतीस साल उसकी उम्र थी, वो ड्यूटी पे थी। वो अपने दोस्तों के साथ डिनर करने के बाद, जब नाइट ड्यूटी में लोग होते हैं तो उनके डिनर का टाइम अलग हो जाता है, वो दोस्तों के साथ डिनर करने के बाद करीब दो बजे रात में सेमिनार हॉल में गई थी, जैसा आप बता रही थी। सेमिनार हॉल में जाने के बाद करीब चार बजे जिस आरोपी को पुलिस ने अभी पकड़ा है, जिसका नाम संजीव राय है, वो उस सेमिनार हॉल में जाता दिखता है और ठीक 45 मिनट बाद 4:45 पे वो उस सेमिनार हॉल से बाहर निकलता हुआ दिखता है।
जी।
उस 45 मिनट में उस सेमिनार हॉल में क्या होता है, उस लड़की के साथ कितना गलत होता है, इस कहानी को वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट बयां करती है, जिसे पढ़ने के बाद डॉक्टर्स और पुलिस वालों के भी हाथ कांप गए।
जी, क्योंकि जिस तरह से आपने पोस्टमार्टम रिपोर्ट का जिक्र किया, मैं थोड़ा सा अगर मैं बताऊं, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि डॉक्टर्स और पुलिस का अभिषेक सिर्फ एक ही लाइन थी जो दोनों की सेम थी। उनका यही कहना था कि हमने खुद उस लड़की को हम नहीं देख पाए उसकी हालत, क्योंकि उस लड़की के गाल में चोटों के निशान थे, उसके नाक पे चोटें थीं, पूरे शरीर में एक एक पार्ट में उस चोट के निशान थे, जो साफ साफ ये बता रहा था कि उस लड़के ने कोई भी कसर नहीं छोड़ी। साथ ही जो खबर सामने निकल के आई, कई रिपोर्ट सामने आई, उसमें ये बताया गया कि जब लड़का लड़की को मार पीट रहा था उस समय वो लड़की आधी मर चुकी थी, जिसके बाद उसने उस लड़की के साथ गलत काम किया। मैं चाहती हूँ अभिषेक एक बार आप ये पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमारे दर्शकों को बताएं कि उस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आखिरकार हुआ क्या है।
जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें दोनों आंख और मुंह से खून निकल रहे थे, चेहरे पर चोट के निशान थे, प्राइवेट पार्ट से ब्लीडिंग हो रही थी, पेट, बायां पैर, दाहिना हाथ, उंगलियां, होठ, सब पे चोट के निशान थे। आप ये जैसे बता रही थी कि शरीर के हर अंग पे चोट के निशान थे। और उसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट देखने के बाद जब पुलिस आरोपी को गिरफ्तार करती है और जब ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट खुद महिला मुख्यमंत्री ममता बनर्जी देखती हैं तो वो यही कहती हैं पुलिस वालों को कि किसी भी हाल में इस केस को हम लोग यहीं सोल्व करेंगे, मतलब CBI के हाथ में नहीं जाने देंगे। लेकिन सवाल ये है कि आखिर क्यों? जो आरोपी था, जो आरोपी पकड़ा गया, वो बचने के लिए क्या करता है?
हाँ।
अगर आप सुनेंगी तो दंग रह जाएंगे। वो वहां से घर जाता है, कपड़े धोता है, उसके जूते पे खून के निशान बच जाते हैं। जो हैवानियत उसने की थी, कपड़े पर दाग तो धुल लेता है लेकिन जूते पे धब्बे बच जाते हैं। और उसके बाद जब उसके घर पुलिस पहुंचती है, उसे जब अरेस्ट करती है, तो यही जूते के निशान और ब्लूटूथ, जिसका जिक्र हम लोगों ने अब तक नहीं किया, उसी के सहारे कोलकाता पुलिस आरोपी को पकड़ती है। और अब वो पुलिस की कस्टडी में है, जहां कई बड़े राज उसने उगले।
अच्छा, एक जो एंगल यहाँ पे निकल करके आता है, सबसे पहले आपने ममता बनर्जी का जिक्र किया। मैं सबसे पहले बताऊं, जब ये मामला सामने निकल के आया था तब आ, ममता बनर्जी पे कई सवाल ऑलरेडी खड़े हो रहे थे। लोगों का कहना था कि हमें सरकार पे भरोसा नहीं है, हमें ये केस CBI पे देना है। दो सवाल वहां पे बहुत तरीके से खड़े हो रहे थे। सबसे पहले जब ममता बनर्जी ने ये बयान दिया था अभिषेक कि CBI के हाथों में केस नहीं जाना चाहिए, बहुत दुख की बात है कि आपके यहाँ एक लड़की के साथ इतनी हैवानियत हो जाती है और उसके बाद आप ये केस CBI के हाथ में सौंपने को तैयार नहीं होती हैं। दूसरी बात, जो सवाल आपके ही राज्य के लोग ये कहते हैं कि हमें आप पर भरोसा नहीं है, हमें CBI पर भरोसा है, अगर उस लड़की को न्याय नहीं मिलता है तो ये केस CBI के हाथों में जाना चाहिए। ममता बनर्जी पे कई सवाल खड़े हुए अभिषेक। लोगों का कहना था कि इन्होंने सबसे पहले केस दबाने को कह दिया कि लड़की का जो है केस किसी तरह रफा दफा करो, हमें ये केस आगे नहीं ले जाना, हमें इस केस को और किसी के हाथों में नहीं सौंपना।
इस केस का एक ऑडियो भी वायरल हो रहा है नंदिनी, जिसमें लोग आरोपी को बचाने की कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
बातचीत जो मतलब सुनाई दे रही है वो यही इशारा करती है कि आरोपियों को बचाने की कोशिश हो रही है।
जी। जी।
ममता बनर्जी CBI जांच से क्यों भाग रही हैं, इसको समझना बेहद ज़रूरी है। ममता बनर्जी जो उदाहरण देती हैं वो कहती हैं नंदीग्राम केस में अब तक इंसाफ नहीं हुआ। वो दो चार बड़े केस का एग्जाम्पल देती हैं। CBI किसी भी केस की जांच करती है तो उसको वक्त लगता ही लगता है। और इस केस में भी जो सिर्फ इन्होंने संजीव राय को गिरफ्तार किया है, जो आरोपी है, जिसको अब तक मुख्य आरोपी बताया जा रहा है, इस केस में और भी कई लोग जुड़े हो सकते हैं, क्योंकि ये मामला सिर्फ और सिर्फ रेप का नहीं हो सकता है, ये मामला गैंगरेप का है। इस ओर भी इशारा पुलिस की जांच रिपोर्ट कर रही है। हालांकि ये पता तभी चलेगा जब सही तरीके से जांच होगी, लेकिन सवाल है कि ममता बनर्जी रविवार तक क्यों इंतजार करवा रही है। वो कह रही हैं रविवार तक अगर हमारी पुलिस मामले की तह तक नहीं पहुंची तो CBI को केस सौंप देंगे। तो रविवार को कोई ऐसा मुहूर्त है क्या? आखिर क्यों? मामले की जांच अगर CBI से होनी चाहिए थी तो तुरंत होनी चाहिए थी। इनको एक महिला सीएम होने के नाते केस ट्रांसफर करना चाहिए था, CBI जांच होती और जो सच्चाई थी वो बाहर निकलकर सामने आती।
अच्छा, एक सवाल जो एक और खड़ा होता है, जैसे कि आरजी कर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल ने हालांकि इस्तीफा दे दिया है, उनका जो बयान सामने निकल कर आया उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर जो भी आरोप लगाए गए अभिषेक वो गलत थे, उन्होंने कह दिया और उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। सवाल जो खड़ा होता है वो ये कि आरजी कर मेडिकल कॉलेज बहुत ही जाना माना कॉलेज है, हजारों लाखों में बच्चे वहां पे ट्रेनिंग लेने आते हैं, पढ़ने के लिए आते हैं। उस कॉलेज की सुरक्षा व्यवस्था कैसी थी कि जब एक सेमिनार हॉल में एक लड़का एक लड़की के साथ इतनी हैवानियत से पेश आता है, ऐसा नहीं हो सकता अभिषेक कि आसपास किसी भी लोगों को कुछ सुनाई ना दिया हो, क्योंकि कॉलेज में आप जानते हैं कि ऑलरेडी बच्चे रात तक नहीं सोते, दो तीन बजे तक, जैसे कि नाइट शिफ्ट भी चल रही थी, तो मानी सी बात है कि आसपास कॉलेज में, पूरे कॉलेज में हलचल होगी। तो इसमें जैसा कि आपने कहा कि गैंग रेप का केस बताया गया और भी लोगों के आ, सामने आने की आशंका है, उस कॉलेज की सुरक्षा व्यवस्था के बारे में आप क्या कहेंगे कि उस कॉलेज की सुरक्षा व्यवस्था कैसी थी?
सुरक्षा तो देखिए सेमिनार सुनसान ही होगा। अगर जहां तक जो अब तक मामले हैं, ये जो अब तक कहानी सामने आई है वो यही कह रही है कि सेमिनार सुनसान होगा।
जी।
वहाँ जब इसने गलत किया होगा, लड़की चीखी होगी, चिल्लाई होगी, लेकिन कोई बचाने नहीं पहुंचा होगा, वरना इस तरीके से जान नहीं जाती।
जी।
लेकिन अब पुलिस इस केस में आरोपी को ही साइको किलर बताकर यह साबित करने की कोशिश कर रही है कि ये एक ही आरोपी था और ये दिमागी रूप से विक्षिप्त है। जो बरेली वाले केस में हम लोगों ने अभी कुछ दिन पहले बताया था कि वहां भी एक साइको किलर ढूंढ घूम रहा था और कई महिलाओं के साथ उसने गलत किया।
जी। साइको किलर है।
तो सवाल है कि kolkata पुलिस क्या बरेली पुलिस की मदद लेने आएगी और फिर साइको किलर का केस ढूंढा जाएगा? और क्या सिर्फ साइको किलर वाली ही कहानी सच है या फिर पुलिस इस केस को नया मोड़ दे रही है? क्योंकि हर मामले में सियासत तो तय है। बंगाल में जब भी कुछ होता है इस तरीके के मामले सामने आते हैं, चाहे वो संदेश खाली का केस हो, अभी जो हुआ था शाहजहां शेख का नाम आया था, उस केस के बाद इस केस में संजीव राय नाम का आरोपी, जिस पे कई लोग सवाल उठा रहे हैं कि सिर्फ संजीव राय आरोपी नहीं है, कई और भी आरोपी हो सकते हैं जिनको बचाने की कोशिश हो रही है।
जी। जी।
हालांकि ये काम पुलिस का तय, पुलिस के लिए है तय करना कि आरोपी कौन है, किसे बचाया जा रहा है, क्योंकि बंगाल की पुलिस किस हिसाब से काम करती है, ये कई बार गंभीर आरोप उस पर लगे हैं। लेकिन इन मामलों में कम से कम सियासत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सवाल महिला सुरक्षा का है। और मुझे लगता है रविवार नहीं, ममता बनर्जी को ये कहना चाहिए कि CBI या फिर जिस किसी भी जांच एजेंसी से जांच करवानी है करवा लो, लड़की को इंसाफ मिलना चाहिए, परिवार को उसके इंसाफ मिलना चाहिए, लड़की तो अब रही नहीं।
हालांकि अभिषेक, जिस तरह से पुलिस एक साइको किलर का एंगल दे रही है, मेरे हिसाब से अगर मैं पॉइंट ऑफ व्यू अपना रखूं, साइको किलर मुझे नहीं लगता कि ब्लूटूथ या हालांकि जैसे उसके पास से चीज़ें निकल के आई, वो वीडियो देख रहे थे, बहुत सारा वीडियो वो फ़ोन पे रखा हुआ था, उसके बाद कोई भी साइको किलर होगा तो किसी भी घटना को अंजाम देने के बाद वो ना तो अपना कपड़ा धुलने जाएगा, ना ही अपने जूते धुलने के लिए जाएगा।
नहीं, एक कहानी और है नंदिनी इसमें, वो जो साइको किलर बता रही है पुलिस, उसका बेस भी है। देखिए, उसका आधार ये है कि उस जो आरोपी है उसकी चार शादियां हुई थी, तीसरी तीन बीवियां छोड़कर भाग गई, चौथी शादी हुई तो उसकी पत्नी कैंसर से मर गई एक साल पहले। उसके बाद ये दिमागी रूप से इसकी हालत खराब हो गई और उसके बाद ये महिलाओं से नफरत करने लगा। ये कहानी अब तक सामने आई है, लेकिन इस दावे में इतना दम नहीं दिखता जैसा कि आप करिए कि कोई साइको किलर होगा तो वो सबूत मिटाने तो नहीं ही जाएगा।
जी बिल्कुल। और जिस तरह से अब एडॉप्सी रिपोर्ट जो भी निकल के आई सामने, उसमें हालांकि यही चीज़ें निकल के आई कि जब इस घटना को अंजाम दिया जा रहा था उस समय सबसे पहले उस लड़की को पीटा गया, जब वो लड़की मरने की हालत में हो गई उसके बाद उस लड़की के साथ गलत किया गया, साथ ही उस लड़की को इतना मारा गया कि हालांकि डॉक्टर्स तक उसका चेहरा नहीं पहचान पा रहे थे, जिस तरह से पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सारी चीज़ें निकल करके सामने आई हैं। इन सब के बाद अभिषेक, मैं एक आखिरी सवाल जो आपसे पूछना चाहती हूँ कि अब आगे क्या कार्रवाई होनी है, क्योंकि इस केस के लिए CBI के पास ये केस जाना चाहिए, सभी का कहना है। चाहे मैंने जैसे जिक्र किया सबसे पहले महाराष्ट्र का मैं करूं, आज गुड़गांव में, नोएडा में, दिल्ली में लाखों डॉक्टर्स ने विरोध प्रदर्शन किया इस मामले में। हालांकि वो धरने पर बैठ गए कि जब तक उस लड़की को इंसाफ नहीं मिलेगा हम अपनी ड्यूटी पर वापस नहीं जाएंगे। इस केस में पुलिस आगे क्या कार्रवाई करने जा रही है?
डॉक्टर्स की मांग तो देखिए बिल्कुल जायज़ है। लेडी डॉक्टर हो, ट्रेनी हो, सब कमरे में अकेली ही होती हैं, मरीजों का जांच, मरीजों की जांच करने जाती हैं, तो उनकी सुरक्षा का सवाल तो है ही। अस्पताल में सेमिनार हॉल ही नहीं, अस्पताल में कई ऐसी जगह होती है जहां सामान पड़े होते हैं, जहां मेडिकल इक्विपमेंट रखे होते हैं और वहां भीड़ भाड़ नहीं होती। तो ये सुरक्षा का सवाल है। और इस मामले में मुझे लगता है, मैं जैसे पहले भी कह रहा हूँ कि CBI जांच की मांग जो लोग कर रहे हैं, जो डॉक्टर्स की टीम कर रही है, चाहे वो आईएमए हो, चाहे देश की बड़ी संस्थाएं हों, ममता बनर्जी को ये सुन लेना चाहिए, इसमें क्या हर्ज है। जो सच्चाई है वो सामने आ जाएगी, देश को CBI पे भरोसा है।
बिल्कुल, और इन सब के बाद जो एक सवाल सबसे पहले खड़ा होता है ममता बनर्जी पर कि जब आपके पास CBI का केस आया था तो आपने CBI के हाथों में केस देने से सबसे पहले क्यों मना किया? ये सवाल आज देश का हर एक डॉक्टर ममता बनर्जी से पूछना चाह रहा है कि आखिरकार आप खुद भी एक महिला हैं, जब आपके ही राज्य में एक लड़की के साथ इतना गलत हो गया उसके बाद आप ये केस CBI के हाथों में देने से क्यों डर रही हैं? उसके बाद आप तमाम तरह की दलीलें उन्होंने देनी शुरू की, जैसे अभिषेक आपने बताया कि उन्होंने तमाम तरह के केसेस दिए कि CBI इसमें देर करती है, इसमें देर करती है। सवाल लड़की की सुरक्षा का है। वो लड़की सेमिनार हॉल में अकेले सिर्फ आराम करने गई थी, जिसके बाद मैंने यही कहा कि इस घटना के बाद से हर लड़की के मन में ये सवाल एक बार फिर से उठ गया है जो उस वक्त उठा था जब दिल्ली से nirbhaya कांड सामने आया था कि आखिरकार कोई भी महिला या कोई भी लड़की, चाहे वो पाँच साल की हो, चाहे दस साल की हो, चाहे बीस या चाहे बत्तीस साल की हो, अकेले वो लड़की महफूज कहाँ है? क्योंकि जब सरकार ही केस आगे डिलीवर करने से बचेगी तो फिर मुझे लगता है कि लड़कियों को खुद की ही सुरक्षा अभिषेक खुद करनी पड़ेगी। जिस तरह से अभी अगर आप social media पर भी देखेंगे, कई सारे डॉक्टर्स का बयान है कि जब हमारी सरकार ही हमारा साथ देने को तैयार नहीं है तो हमें अपनी सुरक्षा खुद करनी पड़ेगी। आपका इस वीडियो के बारे में क्या ख्याल है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताइएगा।